नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। और आज हम 23 अगस्त के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आज के सत्र में हम किन-किन विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले भारत के पर्वतीय क्षेत्रों में जिस तरीके से विकास हुआ है और उसके कारण जिस तरीके से वहां पर पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ा है और उसके कारण जो घटनाएं वहां पर घट रही हैं उसको आधार बना करके जो न्यूज आया है हम उसकी यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। विभाज्य पुल में जिस तरीके से राज्यों की हिस्सेदारी घट रही है इसको आधार बना करके जो न्यूज आया है हम उसकी यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। चीन के सीपीसी की जो 20वीं राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक होने वाली है उसको आधार बना करके जो न्यूज आया है हम उसकी यहाँ पे चर्चा करेंगे। आंगनवाड़ी सेवाओं को आधार बना करके जो न्यूज आया है उसकी हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। और भारत और ईरान के द्वारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं, हम उसकी यहाँ पे चर्चा करेंगे। और सबसे अंतिम में इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सत्र को। आज के पेपर के पेज नंबर 6 पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है फैक्टरिंग इन द रिस्क और ये टॉपिक समान अध्ययन 3 पर्यावरण और आपदा प्रबंधन से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत में अभी जो मानसून की वर्षा हो रही है वह सामान्य से 8% अधिक है, जो कि हमारी अर्थव्यवस्था के लिए शुभ संकेत है, क्योंकि हमारी जो कृषि है वह ज्यादातर मानसून की वर्षा पर ही निर्भर करती है। लेकिन जिस तरीके से सामान्य वर्षा कुछ क्षेत्रों के लिए जो है खुशी खबर लेकर के आती है, उसी तरीके से भारत के कुछ क्षेत्रों में जो मानसून की वर्षा है वह बाढ़ और विनाशकारी भी साबित होता है। जैसे हमारे जो पर्वतीय राज्य हैं वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में जिस तरीके से अभी मूसलाधार बारिश हो रही है उसके कारण वहां पर अचानक बाढ़ आ रहे हैं, भूस्खलन हो रहा है, जिसमें जिन घटनाओं में वहां पर कम से कम अभी तक 25 लोगों की मौत हो गई है। अकेले हिमाचल में मरने वालों की संख्या 21 हो गई है। तो यहाँ पर आपको ये समझना है कि जिस तरीके से मानसून की वर्षा का सामान्य होना भारत के कुछ क्षेत्रों के लिए बहुत ही अच्छा है, उसी तरीके से भारत का जो पर्वतीय राज्य है वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि इससे अचानक बाढ़ें आ रही हैं, भूस्खलन हो रहा है, जिसके कारण वहां पर लोगों की जो आजीविका है, वहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो स्कूल हैं, उनको नुकसान हो रहा है, लोग अपना कामकाज नहीं कर पा रहे हैं, जिनके कारण जो उत्पादक घंटे हैं उन लोगों के, उसमें भी कमी आई है। मवेशी मर रहे हैं, जिससे कि लोगों की जो आजीविका है वो नष्ट हो जाती है।
आजीविका नष्ट होने से परिवार का जो वित्त है वो कमजोर हो रहा है, जिसके कारण जो है राज्यों के खजाने पर भी दबाव पड़ रहा है, क्योंकि उन्हें जो है राहत और बचाव कार्य में बहुत ही ज्यादा धन देने की आवश्यकता पड़ रही है। इसके अलावा वहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान हो रहा है उसको दोबारा से बनाने में भी राज्य सरकारों को जो है अतिरिक्त धन की खर्च हो रही है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो भारत के जो हिमालयी राज्य हैं, खास करके जो पर्वतीय राज्य हैं, वहां पर तेज बारिश के कारण काफी ज्यादा नुकसान हो रहा है। लेकिन यहाँ पर लेखक के द्वारा इस बात की चर्चा की गई है कि जो नुकसान इन राज्यों के द्वारा झेला जा रहा है उसमें कहीं ना कहीं जो मानव के द्वारा वहां पर विकास किए जा रहे हैं वो काफी अहम भूमिका निभा रहा है। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि हिमाचल प्रदेश के पर्यावरण विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा एक रिपोर्ट जारी किया गया था, जिसमें यह कहा गया कि जो हमारे पर्वतीय क्षेत्र हैं वह जो है प्राकृतिक आपदाओं के लिए अत्यधिक संवेदनशील होते जा रहे हैं और खास करके वैसे क्षेत्र जहां पर विकास के बहुत सारे कार्य हो रहे हैं, मतलब रोड बनाना, पुल बनाना, ऐसे कार्य हो रहे हैं, वहां पर जो है पारिस्थितिक संतुलन जो है वो बिगड़ गया है और वहीं पर देखने को ये मिल रहा है कि ये सारी की सारी प्राकृतिक आपदाएं तेजी से वहां पर बढ़ रही हैं। इसी तरीके से यहाँ पर यह कहा गया है कि जिस तरीके से जलवायु में परिवर्तन हुआ है उससे जो है मानसूनी बारिश का जो पैटर्न है उसमें भी चेंजेस आए हैं। हाल के दिनों में आपको देखने को मिलेगा कि बादल फटने की अनेकों घटनाएं जो हैं हमारे इन राज्यों में हुई हैं। इसके अलावा जो उच्च क्षमता वाले चक्रवात हैं वो भी आपको देखने को मिल रहे हैं। भारत के कई हिस्सों में जो है बहुत ही तेज बारिश हो रही है और कई हिस्सों में जो है सूखे के हालात बने हुए हैं। तो जिस तरीके से जलवायु में परिवर्तन हुआ है उसके कारण भी जो हमारे हिमालयी राज्य हैं और जो हमारे पर्वतीय राज्य हैं वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि प्राकृतिक आपदाएं बढ़ रही हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारे द्वारा जो विकास कार्य इन राज्यों में किए जा रहे हैं उसका असर जो है अब वहां के पर्यावरण पर देखने को मिल रहा है। हालांकि इसे निपटने के लिए सरकार के द्वारा कुछ कार्य किए जा रहे हैं, जैसे यहाँ पर कहा गया है कि सरकार के द्वारा जो पूर्व चेतावनी की तकनीक है उसका इस्तेमाल जो है किया जा रहा है। वहां पर जो है भारतीय मौसम विज्ञान के द्वारा प्रतिदिन, साप्ताहिक और यहां तक कि तीन घंटे के मौसम का पूर्वानुमान प्रदान किया जा रहा है। लेकिन ये सारी बातें जो हैं इस ओर इशारा करती हैं कि किस तरीके से हमने अपने जो ये पर्वतीय राज्य हैं उनके पर्यावरण को जो है काफी ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि ये जो प्रारंभिक चेतावनियां हैं वह जो है चक्रवातों के मामले में तो काफी सही जो है जानकारी देती हैं, लेकिन यहाँ पर बाढ़ के मामले में जो है ऐसी सफलता नहीं देखी गई है। तो इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कहा गया है कि जो हमारे पहाड़ी राज्य हैं, जो हमारे अस्थिर इलाके हैं, वहां पर हम जिस तरीके से अंधाधुंध बुनियादी ढांचे का विकास कर रहे हैं उसके जोखिम को सरकारें भी समझती हैं, वहां के लोग भी समझते हैं, लेकिन जिस तरीके से वहां के लोगों के द्वारा जो है, यानी कि इन राज्यों के लोगों के द्वारा बेहतर बुनियादी ढांचे और सेवाओं की जो मांग की जाती है, उसी का बहाना बना करके सरकारों के द्वारा इनके द्वारा जो होने वाली दुष्परिणाम है उनको जो है अक्सर ध्यान में नहीं रखा जाता। यहां पर लेखक का यह भी कहना है कि मान लीजिए अगर सरकार को वहां पर बुनियादी ढांचे का विकास करना ही है तो यहां पर जिस तरीके से विशेषज्ञों के द्वारा जो वैज्ञानिक सलाह दिया जाता है उन्हें जो है उन्हें सख्ती से पालन करना चाहिए। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर यह बताने का प्रयास किया गया है कि जो भी घटनाएं हाल के दिनों में हमारे हिमालयी राज्यों में और जो पर्वतीय राज्य हैं वहां पर देखने को मिला है, उसमें कहीं ना कहीं वहां पर जो अंधाधुंध विकास हो रहा है वह जो है इसका एक बहुत ही बड़ा कारण है। तो इस न्यूज़ को भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए एक और न्यूज़ की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर सेवन पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है a centre state skew further widened और ये टॉपिक समान अध्ययन दो राजनीति से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी दो सप्ताह पहले जो है प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में नीति आयोग का बैठक हुआ था, जिसमें बहुत राज्यों के मुख्यमंत्रियों के द्वारा इस बात पर चिंता व्यक्त की गई थी कि उनके जो राजस्व हैं उसमें कमी हो रहा है। उनका ये कहना था, सरकार से उनकी ये मांग थी कि जो विभाज्य पुल है, मतलब जितना भी टैक्स सरकार के द्वारा लिया जाता है उसका जो हिस्सा राज्यों को दिया जाता है, जिसे हम विभाज्य पुल के नाम से जानते हैं, उसमें जो है राज्यों की हिस्सेदारी को बढ़ाया जाए। और इसके अलावा जो दूसरा प्रमुख मांग राज्यों के द्वारा रखा गया था वो ये था कि जो जीएसटी मुआवजा देने की बात कही गई थी उसके जो टाइम पीरियड है उसको जो है बढ़ाया जाए। आप सभी जानते हैं कि जीएसटी को लागू होने के बाद राज्यों के रेवेन्यू में जो लॉस हुआ है उसको पूरा करने के लिए अगले पांच वर्षों तक जो है जीएसटी मुआवजा देने की बात कही गई थी।
और इसके विस्तार को लेकर के राज्य जो है हमेशा मांग करते रहते हैं। तो यहाँ पर ये जो दो मुद्दे हैं, खास करके विभाज्य पुल में राज्यों की अधिक हिस्सेदारी और जो जीएसटी मुआवजा है उसका जो टाइम पीरियड है उसको बढ़ाने की मांग, यह जो है केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच में लंबे समय से विवाद का विषय बना हुआ है। यहाँ पर लेखक के द्वारा यह कहा गया है कि एक तो हमारे देश में जो विकास की रफ्तार है वो कम हुई थी, खास करके आप सभी जानते होंगे कि 2019-20 के दौरान जो है हमारा जो विकास का रफ्तार है वो काफी कम हो गया था। इसके अलावा बहुत सारे राज्यों ने जो है कृषि ऋण माफी की थी, इससे जो है उनके वित्त पर जो है अतिरिक्त बोझ पड़ा। इसके अलावा केंद्र सरकार के द्वारा कुछ ऐसी योजनाएं चलाई गई जिसके कारण भी राज्यों के वित्तीय स्थिति जो है लगातार कमजोर हुई है। खास करके महामारी के दौरान जिस तरीके से राज्यों का खर्च बढ़ा है और उनके राजस्व में कमी आई है, इससे जो है उनका जो वित्तीय स्थिति है वो और भी खराब हो गया है। तो इन सभी बातों को आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बातें कही गई हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर यह कहा गया है लेखक के द्वारा कि अगर हमें यह समझना है कि सबसे ज्यादा टैक्स कौन लेता है, यानी कि केंद्र और राज्य में से टैक्स ज्यादा कौन कलेक्ट करता है और किसके ऊपर विकास की ज्यादा जिम्मेदारी है, तो उसके लिए जो है आपको यह समझना होगा कि आखिर सबसे ज्यादा राजस्व कौन जुटाता है और खर्च जो है कौन करता है। अगर हम अपने संविधान की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हमारे संविधान ने जो है केंद्र सरकार को अधिक राजस्व जुटाने का अधिकार दिया है, जबकि राज्यों को जो है अधिकांश विकास और कल्याण संबंधी जिम्मेदारियां दी गई हैं। तो यहां पर आपको देखना बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है कि जिसके ऊपर जो है विकास और कल्याण संबंधी जिम्मेदारियां ज्यादा हैं उसके पास जो है वित्त की क्षमता जो है कम है, जबकि केंद्र सरकार के पास जो है वित्त की क्षमता बहुत ही ज्यादा है। अब यहां पर कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा दिए गए हैं जो कि काफी महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यहां पर लेखक के द्वारा यह कहा गया है कि हमारे देश में जो वित्त आयोग बनाया जाता है, लगातार यह देखा गया है कि वित्त आयोग के द्वारा जो सेंट्रल टैक्स है उसमें से बहुत ज्यादा हिस्सा जो है राज्यों को देने की बात लगातार कही गई है। जैसे यहां पर आप देख सकते हैं कि जो पंद्रहवां वित्त आयोग था उसने ये कहा था कि वर्ष 2019 में जो है केंद्र सरकार ने केंद्र और राज्यों के द्वारा जो भी कुल टैक्स लिया गया था, जो भी संसाधन जुटाए गए थे, उसका 62.7% जो है संसाधन जुटाया था। यानी कि यहां पर जो है केंद्र सरकार के द्वारा जितना भी टैक्स लिया जाता है हमारे देश में उसका 62.7% टैक्स जो है लिया गया था, जबकि अगर हम राज्यों के हिस्से की बात करें तो वह मात्र कितना है 37.3%। लेकिन अगर हम एक्सपेंडिचर की बात करें तो आप देखोगे कि राज्यों का जो कुल व्यय है वह कितना है, 62.4%, जबकि जो सेंटर का जो एग्रीगेट एक्सपेंडिचर है वो कितना है, 37.6%, जो इस बात को बताता है कि किस तरीके से सेंटर के पास जो है, यानी कि केंद्र सरकार के पास बहुत ही ज्यादा रिसोर्सेस हैं, टैक्स लेने के बहुत सारे रिसोर्सेस हैं, जबकि राज्यों के पास टैक्स के बहुत ही कम रिसोर्सेस हैं, लेकिन उनके खर्चे जो हैं वो काफी ज्यादा हैं। और जिस तरीके से मैंने कहा कि राज्यों के पास खर्च ज्यादा है लेकिन उनके पास रिसोर्सेस की कमी है, उसको कम करने के लिए, इस असंतुलन को कम करने के लिए लगातार वित्त आयोग के द्वारा यह सिफारिश की गई कि सेंटर को जो है ज्यादा से ज्यादा हिस्सेदारी जो है राज्यों को वित्त के मामले में देनी चाहिए। आप सभी जानते हैं कि 14वें और 15वें वित्त आयोग के द्वारा यह कहा गया सरकार को कि सरकार जितना भी टैक्स जो है अर्जित करती है उसमें से जो है लगभग 40% से ऊपर जो टैक्स है वह राज्यों को उसे देना चाहिए। लेकिन यहां पर 14वें और 15वें वित्त आयोग की सिफारिश के बावजूद अगर हम देखते हैं तो जो एक्चुअल डेटा है जिसकी यहाँ पे चर्चा की गई है, काफी इंपॉर्टेंट डेटा है, उसमें आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर केंद्र सरकार के द्वारा एक्चुअली में 40% से कम जो है राज्यों को हिस्सेदारी के रूप में दिया गया। आप यहाँ पर देख सकते हैं, खुद यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इस डेटा में आपको पता चलेगा कि लगातार जो है जितने भी वित्त आयोग हुए हैं उन्होंने जो है टैक्स में राज्यों की जो हिस्सेदारी है उसको लगातार बढ़ाया है, और खास करके 14वां और जो 15वां वित्त आयोग है उसने तो जो है इसे 40% से ऊपर तक बढ़ाया। रेड कलर से आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर जो ग्रीन कलर है वो यह दिखाता है कि किस तरीके से एक्चुअली जो है राज्यों को जो है 40% से कम जो है हिस्सेदारी दिया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लगातार 2015 के बाद आपको देखने को मिलेगा कि केंद्र सरकार के द्वारा 14वें वित्त आयोग की सिफारिश के बावजूद, जिसमें यह कहा गया था कि 40% से ज्यादा शेयर जो है टैक्स कलेक्शन का राज्यों के बीच में बांटना चाहिए, यहां पर आप देखोगे कि यह जो परसेंटेज है वो मात्र 30 से 35% के बीच में अटका हुआ है। अगर हम देखें तो पिछले दो साल में केंद्र के द्वारा जो राज्यों को हिस्सेदारी दी जाती है वह मात्र जो है 30% के आसपास है। 2023 में कितना है? 29.6%। तो यहां पर कहने के लिए जरूर वित्त आयोग के द्वारा लगातार यह बात कही जाती है कि सकल करों में जो है राज्यों की हिस्सेदारी को बढ़ाना चाहिए और फिफ्टींथ और फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन ने 40% से अधिक देने की बात कही थी राज्यों को, लेकिन एक्चुअली में जो है कभी भी केंद्र सरकार के द्वारा 40% का शेयर टैक्स में राज्यों को नहीं दिया गया। तो ये जो डेटा है ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपको ये समझाने के लिए किस तरीके से राज्यों की जो वित्तीय स्थिति है वो खराब हो रही है। यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा दिया गया। यहाँ पर जो है फाइनेंशियल ईयर 2020 और 2021 का जो है डेटा दिया गया और कहा गया कि अगर हम राज्यों का अगर शेयर देखते हैं टैक्स में और अगर हम सेंटर का शेयर देखते हैं टैक्स में, ये राज्य का है पिंक कलर से और ये सेंटर का है, यहां पर आप देखोगे कि लगातार जो केंद्र का शेयर जो है टैक्स में वो बढ़ता गया है, जबकि अगर हम राज्यों का देखें तो यहां पर आपको साफ-साफ अंतर देखने को मिलता है। यानी कि एक तरफ तो जो राज्यों का रेवेन्यू है वो भी बढ़ा है, लेकिन इसके बढ़ने की रफ्तार काफी कम है, जबकि सेंटर का जो रेवेन्यू है वो काफी तेजी से आगे बढ़ा है। अब यहां पर जो है इसके पीछे क्या कारण है इसको भी समझाने का प्रयास किया गया है। आप सभी जानते हैं कि केंद्र सरकार के द्वारा जो है डायरेक्ट टैक्स के अलावा लोगों पर जो है सेस और सरचार्ज लगाए जाते हैं और आप सभी को यह भी पता होगा कि जो सेस और सरचार्ज लगाए जाते हैं केंद्र सरकार के द्वारा उसमें से राज्यों को कोई भी हिस्सेदारी नहीं दी जाती है। और यहां पर जो है इस बात को समझाने का प्रयास किया गया है कि पिछले दिनों लगातार ये देखा गया है कि केंद्र सरकार के द्वारा जो है सेस और सरचार्ज लगातार बढ़ाया गया है। यहां पर डेटा ये कहता है कि फाइनेंशियल ईयर 2012 में ये जो सेस और सरचार्ज थे उनसे जो टैक्स हासिल होता था केंद्र सरकार को उसका शेयर मात्र 10.4% था, जबकि अगर हम देखें 2020-21 में तो यह जो है 20% के आसपास चला गया। तो यहां पर जो पैसा जो है केंद्र सरकार कमाई उसमें से एक भी रुपया जो है राज्यों को नहीं दिया गया। इसीलिए आपको देखने को मिलेगा कि जो सेंटर की कमाई है, जो उनकी रेवेन्यू है, वो तो बहुत ही तेजी से बढ़ी है, लेकिन जो राज्यों का रेवेन्यू है वह इतनी तेजी से नहीं बढ़ा है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जिसके कारण केंद्र की कमाई तो बढ़ी है, लेकिन राज्यों का जो रेवेन्यू है उसमें आपको उस तरीके से बढ़ोतरी देखने को नहीं मिलेगा। यहां पर सेस को लेकर के ये कहा गया है कि फाइनेंशियल ईयर 2020 में केंद्र सरकार ने जो है लगभग 78,000 करोड़ सेस के रूप में इकट्ठा किए, जिसका 40% सरकार के द्वारा रिजर्व फंड में ट्रांसफर नहीं किया गया। तो यहां पर यह कहा जा रहा है कि मान लीजिए शिक्षा के नाम पर, स्वास्थ्य के नाम पर सरकार के द्वारा जो है लोगों पर सेस लगाया जाता है, लेकिन उससे जो कमाई होती है उसका लगभग 40%, फाइनेंशियल ईयर 2020 की बात हो रही है, उसका लगभग 40% जो है शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए जो रिजर्व फंड रखे गए हैं उसमें जो है नहीं डाला गया है। उसी तरीके से यहां पर यह कहा गया है कि फाइनेंशियल ईयर 2010 से लेकर के फाइनेंशियल ईयर 2020 में सरकार के द्वारा क्रूड ऑयल पर जो सेस लगाया जाता है उससे उनको जो है लगभग 1.28 लाख करोड़ की कमाई हुई, लेकिन यहां पर जो है सरकार ने इसे भी जो है ऑयल इंडस्ट्री डेवलपमेंट बोर्ड को जो है ट्रांसफर नहीं किया और इस पैसे को जो है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में ही रखा गया। तो यहां पर जो है सीएजी के द्वारा ये जो रिपोर्ट है वो सीएजी के द्वारा दिया गया है, जिसको कि नोट डाउन करना जो है काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है यह समझने के लिए किस तरीके से राज्यों की जो वित्त की स्थिति है वो लगातार खराब होती गई है, उनका जो विभाज्य पुल में शेयर है वो लगातार गिरता गया है, जबकि केंद्र की जो कमाई है वो लगातार बढ़ती गई है, जिसके कारण आपको देखने को मिलेगा कि राज्य और केंद्र सरकार के बीच में लगातार इस मुद्दे को लेकर के तनातनी बना रहता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, इसको आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 6 पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है the road to China's twentieth party congress और ये टॉपिक समान अध्ययन दो अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि चाइना की जो सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी है जिसे हम बोलते हैं सीसीपी, उसका जो है एक प्रमुख बैठक होने वाला है जो हर 5 साल में जो है एक बार होता है, जिसे हम कहते हैं वहां का पार्टी कांग्रेस। और इसका जो 20वां अधिवेशन है वह जो है इस साल के अंत में होने वाला है। और इसी को लेकर के यहाँ पर लेखक के द्वारा यह समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर किस परिस्थिति में यह प्रमुख बैठक होने वाली है और इसके क्या परिणाम हो सकते हैं। यहाँ पर जो है चीन का जो विश्व के लिए दृष्टिकोण है उसको लेकर के चर्चा किया गया है। जैसे कि यहाँ पर यह कहा गया है कि चीन ये मानता है कि संयुक्त राष्ट्र पूरी तरीके से विफल हो गया है और वह जो है अब वैश्विक शांति को बनाए रखने में सक्षम नहीं है। इसी तरीके से यहाँ पर यह कहा गया है कि चीन ये मानता है कि जो वैश्विक आर्थिक सहयोग है, स्थिरता है, वह पूरी तरीके से टूट चुका है। जिस तरीके से दुनिया के देशों के द्वारा चीन का विरोध किया जाता था वो अब खत्म हो चुका है।
और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया के देशों के बीच में बहुत सारे मामलों में जो आम सहमति बनी थी वो भी समाप्त हो चुका है। तो ये चीन की समझ है दुनिया को लेकर के। यहां पर इस बात की भी चर्चा की गई है कि जिस समय यह अधिवेशन होने वाला है उस समय जो चीन एक बहुत ही महत्वपूर्ण आर्थिक मंदी से गुजर रहा है। हालांकि यहां पर यह भी कहा गया है कि पूरी दुनिया में अगर हम अर्थव्यवस्थाओं को देखते हैं तो उसके मामले में चीन की जो विकास की रफ्तार है वो काफी अधिक है, अभी भी काफी अधिक है। लेकिन जिस तरीके से पहले के दशकों में चीन ने जो विकास किया है, अगर हम उससे कंपेयर करते हैं तो अभी जो चीन का विकास है वो काफी कम हुआ है। तो इन सभी बातों को आपको ध्यान में रखना है कि आखिर किस वातावरण में जो है यह बैठक होने वाली है। अब यहां पर जो संभावित नतीजे हैं उसको लेकर के चर्चा किया गया है कि आखिर यह जो बैठक होगी उसमें क्या संभावित नतीजे निकल करके आ सकते हैं। यहां पर यह कहा गया है कि जिस तरीके से चीन के वर्तमान राष्ट्रपति के द्वारा हिंद प्रशांत क्षेत्र में जो है आक्रामक रवैया अपनाया गया है, उसे जो है इस बैठक में मोहर मिल सकता है, यानी कि एक तरीके से अनुमति मिल सकती है कि वह अपने मुद्दे को लेकर के, अपने दृष्टिकोण को लेकर के आगे बढ़ें। इसी तरीके से चीन के जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं उनका जो एक मुखर विदेश नीति है उसको लेकर के भी सपोर्ट जो है इस कांग्रेस में उनको मिल सकता है। खास करके ताइवान के मुद्दे पर जिस तरीके से चीनी राष्ट्रपति के द्वारा आक्रामक रुख अपनाया गया है उसके और तेज होने की उम्मीद है इस बैठक के बाद, क्योंकि यहां पर चीन के लोगों को ये लगता है, उनकी पार्टी को ये लगता है कि जिस तरीके के रुख जो है वहां के राष्ट्रपति ने अभी ताइवान को लेकर के अपनाया है उससे दुनिया का कोई भी महाशक्ति ताइवान को चीन से अलग करने का जो है प्रयास नहीं करेगा। यहां पर हो सकता है कि इस बैठक में वहां के राष्ट्रपति को जो है ताइवान को चीन में मिलाने के लिए सैन्य प्रयोग की जो है अनुमति दी जाए। इसी तरीके से एशिया प्रशांत क्षेत्र में जिस तरीके से अमेरिका जो है वह चीन के दबदबे को मिटाने के लिए प्रयास कर रहा है, उससे निपटने के लिए भी इस बैठक में चीन के राष्ट्रपति का समर्थन किया जा सकता है। तो यहां पर यह कहा जा रहा है लेखक के द्वारा कि जिस तरीके के आक्रामकता जो है चीन के द्वारा पिछले दिनों दिखाई गई है उस पर मुहर लगाने का काम जो है इस बैठक में होगा। और यहां पर चीन के जो राष्ट्रपति हैं वो और मुखर होकर के, आक्रामक होकर के जो है अपनी नीतियों को लागू करेंगे पूरे विश्व में।
भारत के साथ भी चीन का जो रिश्ता है वह जो है और खतरे में पड़ सकता है, क्योंकि जिस तरह की आक्रामकता जो है चीन के द्वारा भारतीय सीमाओं पर दिखाई गई है उसके लगातार आगे बढ़ने की संभावना है। तो कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बातें यहाँ पर कही गई हैं चीन को लेकर के और इस बैठक को लेकर के, जिसको कि आपको ध्यान से नोट डाउन कर लेना है। आइए एक और न्यूज़ की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर सेवन पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है no centres of learning yet और ये टॉपिक समान अध्ययन दो शासन से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर जो है आंगनवाड़ी के द्वारा जो स्कूल चलाए जाते हैं छोटे-छोटे बच्चों के लिए, उसको लेकर के चर्चा किया गया है। तो यहाँ पर आपको समझना है कि आखिर जो आंगनवाड़ी संस्थाएं हैं वह जो है किस तरीके से बच्चों के पोषण से लेकर के, उनके शिक्षा से लेकर के, जो माएँ हैं उनके पोषण को लेकर के कार्य कर रही हैं। आप सभी को पता है कि जो आंगनवाड़ी सेवाएं हैं वह जो है 1975 में निम्नलिखित उद्देश्यों के साथ जो है शुरू की गई थी। यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो जो हमारे आंगनवाड़ी संस्थाएं हैं वह जो है छह वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए पोषण और स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करने के लिए जो है बहुत सारी योजनाएं चलाती हैं, काम करती हैं। बच्चों के उचित मनोवैज्ञानिक, शारीरिक और सामाजिक विकास के लिए जो है यह काफी जरूरी होता है, जिसको लेकर के ये जो आंगनवाड़ी हैं वो कार्य करते हैं। इसी तरीके से बच्चों के न्यूट्रिशन को लेकर के, उनके हेल्थ को लेकर के, उनके माता-पिता में जागरूकता फैलाना, बच्चों को जो है समय पर जो वैक्सीनेशन है वो हुआ है कि नहीं हुआ है इसकी जांच करना, लगातार उनका हेल्थ चेकअप करना, ये सारे काम जो है आंगनवाड़ी के द्वारा किए जाते हैं, जिसके कारण आपको देखने को मिलेगा कि हमारे देश में जो बच्चों की मृत्यु दर है या फिर उनमें जो रोग होते हैं और या फिर जो कुपोषण है वह जो है कम हो रहा है। इसी तरीके से जो हमारे आंगनवाड़ी स्कूल हैं उनके कारण स्कूल छोड़ने वाले जो स्टूडेंट हैं उनकी संख्या में भी कमी आई है। अगर हम आंगनवाड़ी के अन्य कार्यों की चर्चा करें तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि जो हमारी आंगनवाड़ियाँ हैं वो जो है बाल विकास को बढ़ावा देने के लिए जो सरकारों के विभिन्न विभाग हैं उनके बीच में जो है समन्वय करने का काम करती हैं। यानी कि जो नीतियां बाल विकास के लिए बनाई जाती हैं उनको धरातल पर उतारने का काम जो है आंगनवाड़ी के द्वारा किया जाता है। गांव के लेवल पर, छोटे लेवल पर जो है जिस तरीके से आंगनवाड़ी सफल हुआ है उसको लेकर के यहाँ पे चर्चा किया गया है। फिर भी अगर हम इस एडिटोरियल की बात करें तो यहाँ पर जो लर्निंग प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं आंगनवाड़ी स्कीम के तहत, उसके फुल पोटेंशियल पर नहीं पहुंचने के बहुत सारे कारणों की चर्चा की गई है।
आइए एक और न्यूज़ की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 12 पर एक न्यूज़ आया जिसका शीर्षक है India Iran sign pact to aid movement of seafarers, और ये टॉपिक समान अध्ययन दो अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़ा हुआ है। तो काफी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये। यहाँ पर ये कहा गया है कि भारत और ईरान ने जो है, यहाँ पर ये कहा गया है कि भारत और ईरान ने नाविकों की आवाजाही में सहायता प्रदान करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यहाँ पर जिसके तहत ये समझौता किया गया है वो काफी महत्वपूर्ण है। आपको ध्यान में रखना है कि समुद्री यात्रियों के लिए प्रशिक्षण, प्रमाणन और निगरानी के मानकों पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो कि 1978 में हुआ था, उसके प्रावधानों के अनुसार इन दोनों देशों ने जो है नाविकों की आवाजाही में सहायता प्रदान करने के लिए एक दूसरे देश को यह समझौता किया है। तो यहाँ पर ये जो सम्मेलन है उसके नाम को आपको याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण है। आप सभी जानते हैं कि भारत के द्वारा ईरान का जो चाबहार बंदरगाह है उसे डेवलप किया गया है और जिसका इस्तेमाल जो है भारत के द्वारा ये जो मध्य एशिया है उसमें अपने सामान की सप्लाई के लिए किया जा रहा है। यहाँ पर एग्जाम्पल देकर के इस बात को समझाने का प्रयास किया गया है कि 2020 में भारत के द्वारा मानवीय सहायता कार्यक्रम के तहत अफगानिस्तान को इसी पोर्ट के रास्ते 75,000 टन गेहूं की आपूर्ति की गई थी। इसके अलावा ईरान को जो है भारत के द्वारा 40,000 लीटर मेलाथियान और 96% यूएलवी कीटनाशकों को जो है चाबहार बंदरगाह के थ्रू ही ईरान को सप्लाई किया गया था, जिसका इस्तेमाल जो है टिड्डियों के खतरे को कम करने के लिए किया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि यह जो पोर्ट है वो भारत के लिए काफी महत्वपूर्ण है, खास करके पाकिस्तान को बाईपास करके आसानी से भारत जो है मध्य एशिया में जो है इसके सहारे अपने सामान की आपूर्ति कर सकता है, जिसको देखते हुए यह जो समझौता हुआ है भारत और ईरान के बीच में वो काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इस न्यूज को भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए अब इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, पिछले कुछ वर्षों में पर्वतीय क्षेत्रों के बड़े पैमाने पर विकास ने हिमालय के संवेदनशील पारिस्थितिक संतुलन को बिगाड़ दिया है, परिणामों का उदाहरण सहित समझाइए। परिणामों को उदाहरण सहित समझाइए। तो यहाँ पर बहुत सारे उदाहरण आपको मिल जाएंगे, जिस तरीके से हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में और जो हमारे नॉर्थ ईस्ट के जो इस पर्वतीय राज्य हैं वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि लगातार जो है भूस्खलन और बाढ़ें आ रही हैं, खास करके वैसे इलाके जहां पर रेलवे लाइन का विकास किया गया, सड़कों का विकास किया गया, पेड़ों को काटा गया, वहां पर जो है ये जो नुकसान है वो काफी ज्यादा है, बार-बार वहां पर ऐसी प्राकृतिक घटनाएं हो रही हैं। तो इन सभी की चर्चा आपको यहाँ पर करनी है उदाहरण के साथ। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। क्वेश्चन नंबर टू है, करों के विभाज्य पूल में राज्यों का हिस्सा खर्च का अधिक बोझ उठाने के बावजूद सिकुड़ रहा है, इस कथन पर चर्चा करें। तो बहुत सारे डेटा यहाँ पर दिए गए हैं द हिंदू में, जिसको यूज करके आप आसानी से समझा सकते हैं किस तरीके से करों के विभाज्य पूल में राज्यों का जो हिस्सा है वो लगातार घट रहा है। और इसलिए मैंने कहा था कि वहां पर जो डेटा दिया गया है उसको आप लोग जरूर नोट डाउन करेंगे, उसको डाउनलोड करके अपने पास रख लेंगे, क्योंकि ये डेटा जो है काफी इंपॉर्टेंट है इस बात को समझाने के लिए कि किस तरीके से राज्यों की जो वित्तीय स्थिति है वह लगातार खराब हो रही है। तो इन सभी बातों की आप यहाँ पर चर्चा करें। तो आशा करता हूं कि आप सभी को आज का यह समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। सारे टॉपिक्स बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, इनको आप लोग जरूर रिवाइज करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर आप इसको लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं समाचार विश्लेषण के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।